Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma। आज मैं आपको बताने जा रही हूं acidity के इलाज तो आपने बहुत सुने होंगे, लेकिन उसके कारणों को जान लेना बहुत ज़रूरी है। जिन कारणों से acidity यानी कि हमारे अंदर तेजाब बनता है, उसके कारण क्या हैं, ताकि हम उनसे बच सकें। तो आज ऐसी ही चीज़ की बात करते हैं कि क्या कारण है acidity के बनने के पीछे, क्योंकि एक चीज़ आपको क्लियरिटी कर दूं कि acidity जो होती है उसी के कारण गंभीर से गंभीर बीमारियां हमें लगती हैं। वो acidity जो होती है वो धीरे-धीरे हमारे खून में मिक्स हो जाती है और यूरिक एसिड बनाती है, हाई बीपी का रीज़न बनती, कोलेस्ट्रॉल का रीज़न बनती है, डायबिटीज़ का रीज़न बनती है। इसीलिए आपको इनके कारणों को जान लेना बहुत ज़रूरी है ताकि आप इन्हें करें ही नहीं। तो बात करते हैं जिनको पेट में या सीने में बहुत जलन होती है यानी तेजाब बहुत बनता है, तो वो उनके पीछे क्या कारण है। तो सबसे पहला कारण, ये ऐसे कारणों की बात कर रहे हैं जो शायद सबको मालूम होंगे, लेकिन जो मैं आज आपको बताने जा रही हूं वो 7-8 ऐसे कारण हैं जिनको अगर आप छोड़ते हैं तो acidity नहीं बनेगी, चाहे आप आज से ही इसे शुरू करें। जिन भी लोगों की आदत है खाने के बीच में पानी पीने की या फिर खाने के जस्ट बाद पानी पीने की, वो अपनी आदत को आज के लिए छोड़ के देखें, फिर उन्हें पता लग जाएगा कि acidity का मेन रीज़न तो हमारा खाने के बीच में पानी पीना और या फिर खाने के जस्ट बाद में पानी पीना ही है। इसीलिए क्योंकि हम जो भोजन करते हैं वो गर्म होता है, हमारे अंदर जाता है और गर्मी में ही वो पकता है यानी पचता है। तो लेकिन जब हम पानी पी लेते हैं तो वो भोजन ठंडा पड़ जाता है और पच नहीं पाता, जो कि acidity का रीजन बनता है। इसीलिए आज से ही खाने के जस्ट बाद और खाने के बीच में पानी पीना छोड़ दीजिए। इसके अलावा जो लोग खाने को बहुत जल्दी जल्दी खाते हैं, कुछ लोगों की आदत होती है खाने को बहुत जल्दी जल्दी खाते हैं, बिना चबाए ही आधा खा लेते हैं। इस टाइप से जो भी लोग खाते हैं उन्हें भी acidity बहुत बनती है, चाहे वो मसाले वाला खाना नहीं खा रहे, क्योंकि जो खाने को पचाने का काम करता है वो हमारे मुंह की लार होती है और हम इतनी जल्दी खाते हैं कि लार पूरी तरह से खाने के साथ चिपक के अंदर जा ही नहीं पाती। इसीलिए ना ही तो कॉन्स्टिपेशन यानी कि हम अच्छे से फ्रेश हो पाते हैं, कॉन्स्टिपेशन की शिकायत भी रहने लग जाए, ना अच्छे से फ्रेश हो पाते हैं, ना पाचन शक्ति दुरुस्त हो पाती है। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी पाचन शक्ति भी बेहतर हो और Acidity नहीं बने तो ये एक चीज़ और बता दें कि आपको एक बाइट को 32 बार ज़रूर चबाना चाहिए। जो भी Acidity से परेशान है वो इस चीज़ को करके देख लें। एक बाइट को 32 बार चबाएं, उसके बाद अंदर निगलें। ऐसा करने से Acidity नहीं बनेगी। उसके बाद जो लोग सुबह पानी नहीं पीते, खाली पेट जब अपने सुबह सुबह उठते हैं तो आपको सुबह सुबह खाली पेट कम से कम 3 गिलास पानी ज़रूर पीना चाहिए। चाहे आपको प्यास लग रही है नहीं लग रही, जैसे भी, पर पानी ज़रूर पिएं ताकि आपकी बॉडी से जो टॉक्सिन्स होते हैं, जो एसिड होता है, वो फ्रेश आउट हो सके। उसके बाद बताते हैं पानी पीना कैसे है, तो आपको एक एक घुट करके पानी पीना है। जो लोग बहुत जल्दी जल्दी पानी पीते हैं उनको भी Acidity ज़रूर बनती है, क्योंकि चाहे हम पानी पिए चाहे हम खाना खाएं, हमारी लार का काम ही है उसे सही दिशा देना। इसीलिए एसिड में कन्वर्ट नहीं करना, नहीं तो पानी को भी अगर हम जल्दी जल्दी पिएंगे तो वो भी हमारे अंदर एसिड ही एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा जाकर। इसके अलावा एक चीज और है, आपको कभी भी ठंडा पानी या बर्फ वाला पानी नहीं पीना। जिनको भी एसिड बनता है वो तो खास तौर पर नॉर्मल पानी ही पिएं। और बाकी जो लोग बड़ी से बड़ी बीमारियों से बचना चाहते हैं, अपने आप को बचाए रखना चाहते हैं, उनको भी ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। ये नहीं है कि गर्म पानी पिएं, पर नॉर्मल पानी पिएं। इसके अलावा डिनर के जस्ट बाद सोना गलत है, क्योंकि डिनर के बाद आपको कम से कम आधा घंटा जरूर घूमना चाहिए। रात के टाइम बीपी जो होता है लो हो जाता है, इसीलिए लो बीपी में सोना गलत है। लो बीपी में थोड़ा घूम लेना ही बेटर होता है। जैसे कि जब लंच करते हैं तो दोपहर के टाइम लंच करते हैं तो बीपी जो होता है हाई हो जाता है, और हाई बीपी में रेस्ट करना जरूरी है, इसीलिए दोपहर के खाने के बाद रेस्ट जरूर करें जो तंदुरुस्त रहना चाहते हैं और एसिड से बचे रहना चाहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो बेल आइकन पर प्रेस करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की इंफॉर्मेशन, उसके अपडेट्स आपको मिलते रहें। मिलते हैं एक और नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ सेम टाइम, यानी कि सुबह के 9 बजे। तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.